Hello class UKG, कैसे हैं आप सब? Children, today I will teach you use of in and on in English subject. Children, open your book page number 3939. ये हैं आपका page number 3939. ये देखें मैंने दिखाया. आप अपना book open करेंगे. और उपर आपको topic है. I am in and and on. on, in and on. लेट्स इस्टार्ट पढ़ना सुरू करते हैं. A, B, A, T, bet. A bet, O, N, on, A, M, A, T, met. A bet, on, a, met. on means होता है, उपर, in means होता है, अंदर, और in means में भी होता है. तो, यहाँ देखें, यह मैट बना हुए, मैट मिन्स होता है, चटाई, और बैट मिन्स होता है, बल्ला. तो यह हम लोग देख रहे हैं कि, चटाई के ऊपर बैट रखा हुआ है. आप सब देख रहे हैं न, बैट कहां रखा हुआ है, where is the बैट, बैट is on the mat. तो यहाँ देखें, बता रहा, बैट on a mat. एक बैट, एक चटाई पर, इसका मतलब हुआ है, यह चटाई के ऊपर है. नेश्ट, a, d, o, g, dog, o, n, on, a, l, o, g, log, a dog on a log, log means होता है, लकडी का, यह जो बोटा होते से log कहते हैं, और यह dog means कुटा. तो dog देखिए, आप पिचर में कहां बैटा हुआ है, log के ऊपर बैटा हुआ है, ऊपर किसके means होता है, on means, on means, ऊपर. तो यहाँ देखिए, on का use किया गया है, a dog on a log, a dog, एक लाग के ऊपर है, ओके, नेश्ट, a, b, u, g, bug, a bug, o, n, on, a, p, u, p, pup, bug means होता है, यह insect होता है, तो यह देखिए, यह bug बना हुआ है, यह bug कहां है, यह pup means dog का बेबी, तो यह कुत्ते के बच्चे के ऊपर, यह pup पैठा हुआ है, तो बोला, a bug on a pup, bug जो है, pup के ऊपर है, ओके, next, a, b, a, l, l, ball, a ball, o, n, on, a, b, o, x, box, a ball on a box, picture में देखिए, ball, box के ऊपर है, और यह बता रहा है, on means होता है, उपर, on means, उपर, o, n, on, on means, उपर, यह ball on a box, ball कहां है, ball, box के ऊपर है, okay children, coming to the next line, a, h, e, n, hand, i, n, a, p, e, n, pen, a hand in a pen, देखिए, यह hand कहां है, इस pen में है, pen means होता है, जिसमें बुर्गी को रखा जाता है, उसको करते है, pen, तो यह hand in a pen, hand कहां है, pen के अंदर है, in means होता है, अंदर, देखिए, यह इसके अंदर है, न, इहां पर क्या उसकी आगया है, in, in, in means, अंदर, in means, में, next, a, r, a, t, rat, i, in, in, a, n, e, t, net, net, net means होता है, जाल, rat means चूह, a rat in a mat, तो एक चूह, एक जाल में, देखिए, in means, अंदर, में भी होता है, जाल के अंदर है, चूह कहां है, rat कहा है, where is the rat, the rat is in a net, okay, a, m, a, n, man, i, n, in, a, b, u, s, bus, a man, in a bus, यहां दिखिए, man दिख रहा है, और यह bus के अंदर है, कहां है, bus में है, bus के अंदर है, तो यहां बता रहा है, in, i, in, in means, में, यहां अंदर, a man, in a bus, एक आदमी, एक bus में, okay, next लेकते हैं, a, p, u, p, pup, i, n, in, a, t, u, b, tub, a pup, in a tub, पप कहां बैठा हुआ है, आप पिच्चर में देखिए, a tub के अंदर बैठा हुआ है, तो इसे in कहते हैं, in means, अंदर में, tub में बैठा हुआ है, tub के अंदर बैठा हुआ है, a dog in a tub, dark tub में है, children, इस तरह आप लोग अपना page number 39, जैसे मैंने पढ़ाया, i, n, in, a, d, n, o, on, in means, अंदर, on means, super, ऐसे पढ़ देएंगे, जैसे मैंने पढ़ाया, ऐसे आप अपने book की reading लगाएंगे, इसे आपको अच्छे से पढ़ने आजाएं, और इसे two time, three time पढ़िएगा, जब तक आपको अच्छे से लगना हो जाएं, next page है, 4040, देखे, 4040, यह आपका open करेंगे, यहाँ पर दिया हुए activity, और लिखा हुए है, इसको करना पिक्चर को देखिए, यहाँ पर पिक्चर बना हुए, इस पिक्चर को देखना है, और हम लोगों को पिक्चर देख करके, जो खाली जगह है, उसको फिल करके, भरना है, in और on, भर करके, उसे complete करना है, ओके, यहाँ पर दिये, s, a, m, sam, i, s, is, यहाँ पर खाली जगह है, इसे blends करते हैं, blends means, खाली जगह है, t, h, e, d, a, m, a, t, mat, तो यहाँ हम लोग क्या फिल करेंगे, पिक्चर देखिए, इस y का नाम है, sam, sam, is, on, on the mat, sam, कहाँ बैठा हुआ है, यह mat है, mat के उपर, sam बैठा हुआ है, तो यहाँ हम लोग क्या फिल करेंगे, sam is, on, on, on the mat, okay, next line है, a, p, l, a, t, e, plate, i, s, is, फिर यहाँ पर blacks दिया हुआ, t, h, e, d, a, m, a, t, mat, a plate, a plate is, d, a, mat, तो यहाँ हम लोग, खाली जगह में क्या भरेंगे, plate देखिए, पहले picture में, कहाँ है, यह देखिए, plate भी mat के उपर है, तो, a plate is, on the mat, यह complete हो गया हम लोग का, क्योंकि हम लोग पिक्चर में देख रहे हैं, कि plate, mat के उपर है, on means होता है, उपर हमने यहाँ क्या फिल किया, on, on the mat, next line है, a, f, i, s, is, is, यहाँ, blanks दिया हुआ, t, h, e, d, a, p, l, a, t, e, plate, a fish is, a plate भी fish रखा हुआ, picture में देखिए, fish कहां रखा है, plate के अंदर, plate में रखा हुआ, a fish is in the plate, यहाँ आम लोग क्या भरेंगे, in means, में, plate में, अंदर भी होता है, in means, plate के अंदर रखा हुआ, a fish is iron in, in the plate, a fish is in the plate, okay, t, h, e, d, a, t, e, plate, a, d, and f, i, s, h, fish, a, r, e, r, फिर यहाँ, dash दिया हुआ है, t, h, e, the, or mat, the plate, e, plate, and fish are on the mat, देखिए, plate and fish कहां रखा हुआ है, दोनों mat के ऊपर रखा हुआ है, तो हम लोग यहाँ क्या फिल करेंगे, the plate and fish are on the mat, इस तरह यह हम लोगों का complete हो गया है, जैसा मैंने classwork में इसे फिल किया है, ऐसे आप भी फिल करके, अपने इसको complete करेंगे, और इसे भी आप plate करेंगे, okay, next time, fill in the blanks with in or on, यहाँ भी आप लोगों को picture देख करके, यह आपका homework है, और इसे आप अपने आप से करेंगे, यह देखिए, यहाँ पर picture दिया हुआ है, और यहाँ देख करके आप भरेंगे, यहाँ हम लोग in fill करेंगे या on fill करेंगे, देखिए, यहाँ दिया हुआ है, a, g, o, a, t, goat, a goat, फिर डैस दिया हुआ हुआ है, a, b, o, a, t, boat, boat means होता है now, goat means होता है पकरी, तो आप picture में देखिए, goat कहाँ है, goat, boat के अंदर है, तो यहाँ लिखेंगे हम लोग, a goat in a boat, यहाँ क्या fill करेंगे, i, in, in, यहाँ fill करेंगे, और sentence को complete करेंगे, ओके, next line है, a, b, e, n, pen, p, dash है, a, t, i, n, tin, a pen, a, tin, तो यहाँ देखिए, pen है, और यह tin के अंदर है, अंदर है न, तो यहाँ हम लोग क्या भरेंगे, a pen, i, in, in, यहाँ पर भी in fill करेंगे, a, t, i, n, tin, a pen, in, a tin, ओके, next है, a, c, u, p, cup, a, t, a, b, l, e, table, a cup, p, dash, table, आप देखिए, cup नहाँ रखा हुआ है, table के उपर है, on means, उपर, picture देख करके ही आप फिल करिएगा, o, n, on, यहाँ आपका दिया हुआ है, यहाँ पर हम लोग भरेंगे, o, n, on, a cup, on है, table, okay, next है, a, b, i, r, d, bird, p, dash, है, t, h, i, the, s, k, y, sky, यहाँ देखिए, picture ने, bird कहाँ है, a bird in the sky, आकास में है, आसमान में है, आसमान की उपर नहीं है, a bird in a sky, यहाँ पर भी हम लोग आई है, इन फिल करके, sentence को complete करेंगे, okay, children, अगर आपको नहीं आएगा, तो आप उपने, ममी पापा से help लीजेगा, हाँ, यह आपका आज का homework है, okay, children, इस तरह आप अपनी book, page number 39, page number 40, page number 39, जैसे मैंने पढ़ाया, बिल्कुल ऐसे, read loudly, इदम बिल्कुल तेज तेज पढ़ेंगे, और उसके बाद page number 40, आपका exercise, यह आपका classwork और homework कर आया है, मैंने, okay, children, I hope कि आपको in and on समझ में आ गया होग और आप लोग अच्छे से, in, in, in means अंदर, on, on, on means उपर, इसको learn कर लिजेगा, और picture देख करके, अपना feel करके, अपना work complete करिएगा, फिर विलेंगे in next video में, take care, bye, bye,